हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते होंगे अच्छे होंगे। आज आपको एक बेहतरीन जानकारी दूंगा जो काफ़ी समय से लोग बता रहे हैं, लेकिन इसमें कुछ बातें महत्वपूर्ण है जो लगभग सभी लोग नहीं बता रहे हैं, कहीं ना कहीं उस बात को मिस कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि इस पर कुछ संदेश आप तक पहुंचाया जाए। दोस्तों, पहले मैं चर्चा करूंगा सिंगल niche और multiple niche क्या होते हैं। तो दोस्तों, सिंगल niche का मतलब होता है जैसे कोई व्यक्ति ब्लॉगिंग कर रहा है तो किसी एक विषय पे यदि लिखता है तो उसे सिंगल niche कहा जाता है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति ऐसा है जो ब्लॉगिंग कर रहा है और कई टॉपिक्स पर, कई विषयों पर लिखता है तो वह multiple niche बोला जाता है। अब दोस्तों, सभी बताते हैं कि सिंगल niche अच्छी होती है, मल-, multiple niche ख़राब होती है। तो उन दोनों में क्या अंतर है, एक विशेष अंतर है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो पहले मैं बता देता हूँ कि सिंगल niche और multiple niche के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है। दोस्तों, अगर जो बात करें फ़ायदे की, एक ही विषय पे कंटेंट बनने से आप उस विषय में महारत हासिल कर लेते हैं, उस विषय में आपको अच्छी जानकारी प्राप्त हो जाती है। यदि आप एक ही विषय पर कुछ समय दे देते हैं तो उस विषय में आपको अच्छी जानकारी हो जाती है। और यूज़र इंटरफेस की अगर जो बात करें तो जो भी विजिटर अगर जो किसी कीवर्ड के माध्यम से, जैसे मान लीजिए कोई कुछ सर्च करता है, उस माध्यम से आपके वेबसाइट पर आता है और उससे संबंधित कुछ और अच्छे-अच्छे टॉपिक्स उसे मिलते हैं तो वो उसे ज़रूर पढ़ता है, क्योंकि ऐसा लगता है कि हो सकता है कि उसे उसके काम की काफ़ी चीज़ें मिल जाएं। अगर जो उसके काम की चीज़ें मिल जाएंगी तो वो उस वेबसाइट को और लोगों तक भी शेयर करेगा। तो ये बात हो गई आपकी सिंगल niche की। लेकिन जो multiple niche होते हैं, इनमें क्या होता है, इनके भी दोस्तों फ़ायदे हैं। इनके फ़ायदे ये हैं कि आपको कंटेंट की कमी नहीं पड़ेगी। सिंगल niche में आपको कंटेंट की कमी पड़ जाएगी, क्योंकि आप एक ही विषय में उतना ही लिख पाएंगे जितना उस पर जान पाते हैं, और उस पर विचार करने में समय लग जाता है। इससे थोड़ा पोस्ट करने में गैपिंग हो जाती है, क्योंकि हमें ब्लॉगिंग कंसिस्टेंटी बना के करना पड़ता है, तभी हमारा ट्रैफिक मेंटेन रहता है। लेकिन multiple niche में, multiple niche में आप किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आप उसमें पोस्ट लिखिए और डालिए, अब इनमें फ़ायदे और नुकसान क्या है? सिंगल niche के फ़ायदे यही हैं कि आप उस टॉपिक से अगर जो केवल रिलेटेड लिख रहे हैं तो सबसे पहला फ़ायदा मैं आपको बता दूँ, जो कि काफ़ी लोग नहीं बताते हैं, आपका जो पेज व्यू है वो पेज व्यू बढ़ेगा। जो भी यूज़र आएगा वो पढ़ेगा और उसे शेयर ज़रूर करेगा। दूसरी बात कि आपका अगर जो आप गूगल एडसेंस से कमाई कर रहे हैं तो आपका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि पेज व्यू बढ़ेगा। पेज व्यू बढ़ने के साथ यदि आपके आर्टिकल्स अच्छे लिखे हुए हैं, उसमें काफ़ी विषयों पे विशेष ध्यान दिया गया है, तो इम्प्रेशन बहुत बढ़ेगा, इम्प्रेशन अच्छा होगा। और फ़ायदे की बात यह है कि आपका जो सी टी आर है वो भी बढ़ जाएगा। सी टी आर का मतलब दोस्तों होता है कि जितना बढ़िया रहता है उतना वेबसाइट इनकम करती है। अब इसमें एक फ़ायदा मैं और बता रहा हूँ, अगर जो सिंगल niche है आपकी वेबसाइट, तो सिंगल niche में आप एक चीज़ देखेंगे कि जो पेज का आरपीएम होता है वो बहुत अच्छा रहेगा। पेज का जो आरपीएम रहता है उसका बहुत बेनिफिट मिलता है और उसी की वजह से आपकी साइट की जो सीटीआर होती है वो बढ़ जाती है। अब उसके बढ़ने से मान लीजिए कोई भी एड्स आपकी साइट पे दिखाई दे रही है और कोई भी यूज़र आपके साइट पर आता है, वो एक ही ऐड पर अगर जो क्लिक कर दिया और उसके मतलब का ऐड रहा हो, उस पर गया, उसने देखा कुछ समय तक, तो आपकी जो रेवेन्यू होगी, इनकम होगी, वो बहुत अच्छी बनेगी। क्योंकि उस इनकम अच्छी होने का कारण क्या है, क्योंकि जो भी विजिटर उस ऐड के माध्यम से, आपकी वेबसाइट के माध्यम से उस ऐड पर जाएगा, वो एक विशेष होगा और उससे एडवर्टाइज़र को भी फ़ायदा होगा। तो इस प्रकार से आपका सिंगल niche से बहुत फ़ायदा है। सिंगल niche में केवल एक ही समस्या है कि आप एक ही कंटेंट को ज़्यादा समय तक आप नहीं लिख पाते हैं। उसके पीछे कारण होता है। कारण उसके पीछे यही है कि उस niche के बारे में या तो आपके पास जानकारी कम होती है, या तो आप उस विषय के बारे में कम जानते हैं, जानने का प्रयास नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से सिंगल niche के बारे में बात है। अब चलिए कुछ multiple niche के बारे में बता दें। Multiple niche में क्या है? Multiple niche में यदि आप एक ही वेबसाइट पे, एक ही ब्लॉग पर अलग-अलग प्रकार के पोस्ट लिखते हैं तो सबसे आपका नुकसान क्या होगा? नुकसान उसमें आपका ये होगा कि जो आपका पेज आरपीएम है वो आपका गिर जाएगा। ऐसा हो सकता है कि आपका, हो सकता है आप सर्चेबल कंटेंट लिखे हों, पेज व्यू बढ़ेगा, लेकिन वो आरपीएम आपका गिर जाएगा। आरपीएम गिरने से आपका सीटीआर का जो परसेंटेज है वो भी गिर जाएगा। हो सकता है कि आपका पेज व्यू बढ़े, इम्प्रेशन बढ़े, लेकिन एड्स पर क्लिक ना हो, क्योंकि ऐसा बहुत केसों में हमने देखा है कि आप मल्टीपल कंटेंट कितना भी अच्छा लिख देते हैं और मान लीजिए उस पर ट्रैफिक आ रहा है और ट्रैफिक आ रहा है लेकिन उस पर क्लिक नहीं आ रहे हैं, तो आपकी जो इनकम होती है वहाँ रुक जाती है। तो इनकम अच्छा करने के लिए आप प्रयास करें कि multiple niche अगर जो आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Multiple niche से भी ट्रैफिक आता है, लेकिन multiple niche से आपका ट्रैफिक तब आएगा जब सिंगल niche पे अच्छे खासे आर्टिकल लिखे गए हो। मतलब यह है कि जिस टॉपिक्स पर आपने सिंगल niche पे ब्लॉग बनाया और उस पर टॉपिक लिखना शुरू किया है, उस पर आपने लगभग हज़ार आर्टिकल लिख दिए हों, इससे कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर जो आपके विजिटर्स आएंगे वो उसी niche के कारण आएंगे। अब जब आपकी साइट रैंक हो जाती है तो आप बीच-बीच में कभी-कभी और भी चीज़ों पर आप ध्यान दे सकते हैं multiple niche पे, लेकिन multiple niche आपके उस टॉपिक से संबंधित होना चाहिए। यदि आपके उस टॉपिक से संबंधित होगा तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। जैसे आपका ब्लॉग अगर जो एजुकेशनल है, आप केवल किसी विषय पर बना रहे हैं, जैसे आप हिंदी टॉपिक्स पे बना रहे हैं, हिंदी टॉपिक्स पे आप कोई आर्टिकल्स लिख रहे हैं, तो कुछ समय बाद आप अगर जो इंग्लिश का भी डाल दिए तो हो सकते हैं कि वही विजिटर आपके इंग्लिश टॉपिक्स को देखें।
ऐसा भी हो सकता है कि आपने इंग्लिश के बजाय मैथ के डाल दिए तो हो सकता है वही विजिटर आपके मैथ के आर्टिकल्स को पढ़ें और ये जाने कि ये वेबसाइट बहुत अच्छी है, हमारे काम की है और उसको यूज़ करें। लेकिन आपको शुरुआती दो साल, तीन साल, चार साल जब जब तक आप बेहतरीन कंटेंट एक niche का नहीं अपनी साइट पर डालेंगे, तब तक आपका ब्लॉग रैंक नहीं करेगा, ना ही आप अच्छा इनकम जनरेट कर पाएँगे। अच्छा इनकम बनाना है तो आप एक ही niche पे काम करें और कुछ समय तक करें। ऐसा नहीं कि आप सौ आर्टिकल लिख दिए, डेढ़ सौ आर्टिकल लिख दिए, अब उसके बाद आप मल्टीपल डालने लगे। मल्टीपल में आपने कभी शायरी डाल दिया तो कभी कविता डाल दिया तो कभी इंग्लिश डाल दिया तो कभी हिंदी डाल दिया। ऐसी कोई चीज़ें आपको नहीं डालनी है, क्योंकि इससे क्या होता है, सी टी आर कम हो जाता है, आर पी एम होता है जो वो भी घट जाता है, इम्प्रेशंस कम होने लगते हैं। मान लीजिए आप इंग्लिश में ब्लॉग लिख रहे हैं, आपने niche को मल्टीपल कर दिया, आपने हिंदी में कुछ डाल दिए, तो हिंदी में डालने से ऐसा नहीं कि पेज व्यू आपका जो है एकदम गिर जाएगा। हो सकता है आपने ट्रेंडिंग कंटेंट डाले हों तो ट्रेंडिंग कंटेंट जो होते हैं उस पर सर्चेज ज़्यादा होते हैं, क्लिकेबल होते हैं, लेकिन उस पर जो सी टी आर होता है वो कम हो जाता है। अक्सर मैंने लोगों के मुँह से सुना था, लेकिन ये बातें बहुत कम ही लोग बताते हैं कि उससे क्या-क्या लॉसेस हो सकते हैं। तो मैंने आपको कोशिश किया है उस बात से संबंधित चीज़ें बताऊँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो। तो कभी भी अगर जो आपको ब्लॉगिंग के क्षेत्र में चुनाव करना है कि हम कहाँ से शुरुआत करें, तो सबसे पहले आप अच्छे से उस niche के बारे में सोच लें कि हम किस विषय पर काम करेंगे, क्योंकि ऐसे नहीं हो सकता कि आप एक किसी टॉपिक्स पर सौ आर्टिकल पचास आर्टिकल लिख दिए, उसके बाद दूसरे टॉपिक्स पर लिखना चालू कर दिए तो आपकी साइट रैंक करेगी। ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा हो सकता है उनके साथ जो न्यूज़ वेबसाइट है, क्योंकि आपने देखा होगा कि न्यूज़ वेबसाइट पे देश विदेश सबका न्यूज़ रहता है, अलग-अलग प्रकार के कंटेंट रहते हैं, लेकिन उनकी साइटें अच्छे से रैंक करती हैं और इनकम भी आता है। तो वो उनके साथ हो सकता है क्योंकि उनके पास ऑडियंस यूट्यूब से भी आते हैं, टेलीविज़न से भी आते हैं और उनका एक अलग वो होता है, तो उनके लिए दिक्कत नहीं है। लेकिन जो जो यूज़र पर्सनल यूज़र है, जो पर्सनली अपना ब्लॉग बनाए हैं, उनका passion है लिखना, लोगों को अच्छी बातें बताना और ज्ञान का संचार करना, उन व्यक्तियों के लिए multiple niche सही नहीं है। उस हद तक वो उस niche से दूर रह सकते हैं जब तक वो एक niche में अपने आप को बढ़िया से सेट ना कर लें। अगर जो आपकी न्यूज़ वेबसाइट है, आप किसी न्यूज़ से एजेंट हैं, ऐसी जगहों पर हैं जिससे उससे कुछ उसका लाभ मिल सकता है तो आप कर सकते हैं, अन्यथा आपको उसका कोई लाभ नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें। और आपको एक बात और बताएंगे, ब्लॉगिंग करते से पहले आप एक दिमाग में रख लीजिएगा कि ब्लॉगिंग में तुरंत सफलता नहीं मिलती है। ब्लॉगिंग जो भी करता है उसको पेशेंस रखना पड़ेगा, कुछ समय के बाद ही आपको उसमें सफलता मिलेगी, क्योंकि तमाम सारी गलतियां लोग शुरुआत में करते हैं, उनको इस बात का पता नहीं होता है कि कौन सी गलती हम करते हैं। ये गलती उनको करने के बाद ही पता चलती है। तो इसलिए आज का मेरा विषय था कि आपको एक बेहतर जानकारी प्रोवाइड किया जाए। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊंगा कि यदि आप ब्लॉगिंग में ईमानदारी से काम कर रहे हैं, अच्छे कंटेंट लिख रहे हैं, तो निश्चित रूप से आप अच्छा पैसा बनाएंगे, अच्छा इनकम बनाएंगे। और यदि आप चीटिंग कर रहे हैं, कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, तो आप कभी सफल नहीं होंगे, क्योंकि गूगल की नज़र हर एक क्षेत्र पर रहती है। जो आप सर्च करते हो, जो आप कंटेंट डालते हो, हर चीज़ को वो देखता है। लोगों को ऐसा लगता होगा कि गूगल तो कुछ नहीं है, हम धीरे से कॉपी कर लेंगे, यहाँ से डाल देंगे। ऐसा कदापि ना करें। बहुत सारे लोग तरह तरह की स्कीम यूज करते हैं, लेकिन वो स्कीम काम नहीं करेगी। कंटेंट जेन्युइन होगा तभी रैंक करेगा, कंटेंट यूजफुल होगा तभी रैंक करेगा। अब ट्रेंडिंग भी होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप चाहे जो कंटेंट इंटरनेट पे डाल दो, कूड़ा कचड़ा सब चलेगा, ऐसा नहीं होगा। अगर जो आप इंटरनेट पे कंटेंट राइटिंग कर रहे हैं, आप आर्टिकल लिख रहे हैं, तो ऐसा आर्टिकल लिखिए जो लोग देखें, जो उनके काम की हो, जो ट्रेंडिंग में चल रहा है। हर हर विषय पे आर्टिकल लिखना और जल्दी से उसको रैंक कर जाना, ये पॉसिबल नहीं है।
तो दोस्तों, उम्मीद करते होंगे आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। ऐसी बहुत सी जानकारियाँ हैं जो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। धन्यवाद।